बॉले गए वास्ट्विक शब्दों को शो करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? यहां देखिए उपर बी में एक्जामपल है, वह बोला कि मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकता, तो जो बोलने वाले के एक्चुल वर्ड्स हैं, उसे हमने किसमें इन्वर्टिड कॉमा में रखा है, नेक्स्ट, कुछ और एक्जामपल हैं यहां पर, मैं एकमिन सर, सेट निखि ने बोला कि सर, मैं अंदर आ सकता, क्या मैं अंदर आ सकता हूं, तो एक्ट्वल वर्ड्स हैं उसके बोले हुए यह, और इसे हमने इन्वर्टिड कॉमा के अंदर लिखा है, नेक्स्ट, दा पोस्टोफी इस यूज़्ट, इन पोसेसिव फॉर्म उप नाउन्स, नाउन्स है, अल्रेडी उसमें आपको शो हो रहा है, तो हमने क्या यूज़ करना है, अपोस्टोफी, तो यहां आपने यूज़ करना सीख लिए है, अपोस्टोफी का, सिंग्लर में और प्लॉरल नाउन में कैसे यूज़ करना है, नेक्स्ट, इन शॉर्ट फॉर्म्स तुशो कैसे राइट करेंगे, I am, तो I apostrophe am, he will को कैसे राइट करेंगे, he apostrophe double l, next, capital letters, capital letters are mainly used at the beginning of every sentence, शुरुवात में परते एक वाक्य के, बिल्कुल, starting में यूज़ करते हैं, capital letters का, for the pronoun, I, I pronoun है, और इसे आप starting में लिखेंगे, यहां आप mid में लिखेंगे, आप हमेशा इसे capital letter में ही write करेंगे, to begin all proper nouns and adjectives formed from them, हमेशा proper nouns को आपने कैसे write करना है, capital letters में, और जो adjective बनती हैं उनसे, उन्हें भी आपने, किसमें write करना है, capital letters में, example से समझेंगे, बिस्मिल्ला खान, proper noun है, तो हमने capital letters में write की है, बिस्मिल्ला में B और खान में K, तो बिगिन दो वर्ड गोड, गोड का वर्ड हम हमेशा capital letter में write करेंगे, जब भी किसी book का title, किसी play का, यहां किसी film का title हम write करेंगे, तो उसके noun, adjective और वर्ड, जो भी उसमें write होंगे, उसके हम letter क्या करेंगे, capital, देखे, a tale of two cities, यहां T, tale में T, capital write किया गया है, two में T, capital write है, और cities में C, capital write किया गया है, तो अपने ध्यान देने, capital letters को आपने कैसे use करना है, now you have to revise these rules and fill exercise to entry in your English grammar book, okay, thank you.